दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अताकी माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगा हूं पानी कैसे पीएं तो इन्होंने का असे करके पीएं यह अच्छा नहीं है आपके लिए अच्छा नहीं है आपको पानि helping लिएowy a तो शरीर के नजधी रखने ही पानी पीएं हमारे भारत में मैं आपको एक बात ऐसी कहता हूं जो थोड़ी किसी हट कर है लेकिन आपको समझाने में मदद करें भारत में हजारों साल की जो सब्विता है गिलास नहीं है Hai ller ये गिलास जो है न विदेशी है m गिलास भारत का नहीं है कि ये मैं यूरोप से आया और यूरोप में पूर्तगाल से यह पूर्तगाली जब हमारे देश में गुण गई तब से गिलास में हम फब गये गिलास अपना नहीं है लोटा है लोटा है लोटा और गिलास का अंतराफ लोटा है और लोटा कभी भी एक रेखिय नहीं होता वो ऐसे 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 होता है तो बागवटी जी कहते हैं कि जो बरतन एक रेखी हैं उनका त्याज जिकरें वो हैं नहीं अच्छे काम के नहीं तो गिलास का पानी पीना अच्छा नहीं माना जाता तो लोटे का पानी पीना अच्छा माना जाता अब आप बोलेंगे जी क्या फरक है फरक सीधा सा है पानी के बारे में मैं बता चुका हूँ पानी को जहां धारन किया जाए वैसे गुण उसमें आते हैं पानी अपने गुण कुछ नहीं है जहां दे दो वो ही गुण हो जाते हैं दही में मिला दो तो छाच में बन गया वो तोटा गौल है ना गौल है ना और आप थोड़ा गणित अगर समझते हैं और विज्जान समझते हैं तो हर गौल चीज का सर्फिस टेंशन कम रहता है कि हर गोल चीज का सरफेस टेंशन कम रहता है क्योंकि सरफेस एरिया कम होता है हर गोल चीज का क्योंकि सरफेस एरिया कम है इसलिए सरफेस टेंशन कम है इसको हिंदी में प्रश्ट तनाओ कहते हैं हर गोल चीज का सरफेस एरिया कम है तो सरफेस टेंशन कम है और सरफेस तो कम सर्फिस टेंशन का पानी ही आपके लिए सबसे ज़्यादा उप्योगी है अगर सर्फिस टेंशन बढ़ा हुआ पानी आप पिएंगे तो बहुत तकलिफ करने वाला है सर्फिस टेंशन बढ़ी हुई कोई भी चीज़ आप खाएंगे तो तकलिफ करने वाली है क्योंकि उसमें शरीर को तकलिफ देने वाला एक्स्ट्रा प्रेशर आता है तो गिलास का पानी और लोटे के पानी में जमीन आस्मान का अंतर है इसी तरह से कुए का पानी कुए गोल है ना सबसे अच्छा ये सारे सादूसंद कुए का ही पानी पीते हैं आप जानते हैं ना मिले तो विहार कर जाते हैं जहां कुए मिलेगा वहाँ पीएंगे देखा है ना आपने सादूसंद वो कुए का पानी उनके लिए सरुश्रेश्ट है क्योंकि कुएं गोल है कुएं की सर्कमफरेंस कम है और सर्फिस एरिया कम है इसलिए सर्फिस टेंशन कम है और सर्फिस टेंशन कम होने से क्या होता है पानी का एक गुण बहुत लंबे समय तक जीवित रहे पानी का सबसे बड़ा गुण है सफाई करना अब आपके लिए वो गुण कैसे काम में आ रहा है वो जरह देखे आपकी बड़ी आथ है और छोटी आथ है आप जानते हैं कि उसमें मेंब्रेन है कच्रा उसी में जाके फसता है तो इसको निकाल निकाल के बाहर लाना पड़ता है ये तब ही संभव है जब सर्फिस टेंशन कम बाला पानी आप पी रहे है तो अगर सर्फिस टेंशन बड़ा हुआ पानी है तो ये कच्रा बाहर नहीं निकालेगा मैं इसको एक दूसरे तरह से समझाता हूँ कॉम्प्लिकेशन है लेकिन सरल समझा रहा हूँ आप एक एक्सपरिमेंट करिए आज घर जाईए और दूद लेके चेहरे पे लगए थोड़ी दे और पान्च मिनिट बाद रूई से पोचिए तो रूई काली हो गई है ना कैसे अंदर का कच्रा और गंदगी बाहर आया कैसे बाहर आया वो दूद में बाहर लाया अब दूद कैसे बाहर लाता है दूद का सर्फेस टेंशन सभी वस्तूओं में सबसे कम है तो जैसे दूद आपने अपलाई किया दूद ने इस तवचा के सर्फेस टेंशन को कम कर दिया क्योंकि जो वस्तू का जो गुण है दूसरे पर लगाओ तो वैसा ही आएगा तो यहां दूद ने सर्फेस टेंशन कम किया तो तूचा थोड़ी सा, खुल गई और तूचा खुली तो अंदर का कच्रा बाहर निकल गया यही क्रिया पानी करता है पेट में यहीं से आपने पेट में पानी डाला बढ़ी आत और छोटी आत का सर्फेस टेंशन इसने कम कर दिया, तो बड़ी आथ और छोटी आथ थोड़ी खुल गई, और खुली, तो सारा कच्रा उसमें से बाहर आ गया, और हाई सर्फेस टेंशन का पानी पिये, ज्यादा सर्फेस टेंशन का, तो आथें सिकुडेंगी, क्योंकि तनाव बढ़ेगा, तनाव बढ़ते स इसलिए सर्फेस टेंशन कम वाला ही पानी पीना, लोटे का पानी सबसे अच्छा माना जाता है, गोल कोई भी वस्तु आपके घर में है, उसमें रखा हुआ पानी पीना सबसे अच्छा माना जाता है, तो गोल कुए का पानी है, तो बहुत अच्छा है, गोल तालाब का पा पानी की तुलना में हमेशा कुएं का पानी अच्छा क्योंकि नदी में गोल कुछ भी नहीं है वो लंबी है तो वहां का पानी हमेशा हाई सर्फिस टेंचन वाला है और नदी से जादा खराब समुद्र का और सबसे अच्छा पानी लोटे का लोटे जैसी कोई भी गोल चीज क्योंकि उनका सर्फिस टेंशन हमेशा कम है तो यह विशलेशन लंबा चला जाएगा लेकिन मैंने यहां जो आपको याद दिला दिया वो यह कि पानी पी रहे हैं तो गिलास में ना ज्यादा अच्छा है लोटे में पी हैं तो लोटे वापस लाएं घर में लोटे ही निकल ग खतम हो गए के नहीं कसेरे खतम हो गए गाओं गाओं में कसेरा सब्दों समझते हैं वो ठोक पीट के लोटा बनाने वाले आदमी को कसेरा कहते हैं वो पीतल के लोटे बनाते थे कांसे के लोटे बनाते थे सब मर गए विचारे हमारे गिलास के चक्कर में तो बाग बट्ट Android app डाउनलोड करना ना भूले